तेलंगणा की गवर्नर तमिल साइज संदर राजन जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी नितिन गणकरी जी जी कुषन डेडी जी बाई संजय जी अन्य महानुभाव और तेलंगणा के मेरे भाई और बहनों हाल ही में तेलंगणा ने अपनी स्थापना के नव वर्ष फूरे किये है तेलंगणा राज्य भले ही नया हो लेकिन भारत के इतिहास में तेलंगणा का कॉंटिबिशन यहां के लोकों का योगदान हमेशा बहुत बड़ा रहा है तेलुकू लोगों के सामर्थ ने हमेशा भारत के सामर्थ को बढ़ाया है इसलिए आज जब भारत दुनिया की पांच वी सबसे बड़ी एकॉनोमिक पावर बना है तो उसमें भी तेलंगणा के लोगों के बड़ी भूमिका है और ऐसे में आज जब पुरी दुनिया भारत में इन्वेस्टमेंट के लिए आगे आ रही है विच्षित भारत को लेकर इतना उत्सा है तब तेलंगणा के सामने अवसर ही अवसर है साथियों आज का नया भारत युवा भारत है बहुत सारी एनर्जी से भरा हुआ भारत है 21 वी सदी के इस तीसरे दशक में हमारे पास एक गोल्डन पिरियड आया है हमें इस गोल्डन पिरियड के हर सेकेंड का पूरा इस्तमाल करना है देश का कोई भी कोना तेज विकास की किसी भी संभावना में पीछे नहीं रहना चाहिए इनी संभावनाओं को बल देने के लिए बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने तेलंगना के विकास पर यहां की कनेक्टिविटी पर विशेज ध्यान दिया है इसी कड़ी में आतेलंगना की कनेक्टिविटी और मेनिफेक्टरिंग से जुड़े छे हजार करोड रुपे के प्रोजेक्स का सलान्यास किया गया है इन सभी प्रोजेक्स के लिए बैतलंगना की जनता को बहुत-बहुत बधाई देता हूं साथियों नए लक्ष हो तो नए रास्ते भी बनाने पड़ते हैं भारत का तेजविकास पुराने इंफ्रास्तेक्टर के बल पर संभव नहीं था आने जाने में अगर जाना टाइम बेस्ट होगा लोजिस्टिक्स अगर महिंगा होगा तो बिजनेस को भी नुक्सान होता है और लोगों को भी परिशानी होती है इसलिए ही हमारी सरकार पहले से कहीं अधिक स्पीड और स्केल पर काम कर रही है आज हर प्रकार के इंट्रासक्तर के लिए पहले से कई गुणा तेजी से काम हो रहा है आज पूरे देश में हाइवे, एक्स्प्रेस वे, इकोनोमिक कोरिडोर, इंडुस्ट्रियल कोरिडोर एक जाल बीचा रहा है तू लेन के हाइवे, फोर लेन में और फोर लेन के हाइवे, सिक्स लेन में बदले जा रहे है नव साल पहले जहां तेलंगणा का नेश्टलन हाइवे नेटवर्क डाई हजार किलोमेटर का था आज ये बढ़कर पांच हजार किलोमेटर हो चुका है आज तेलंगना में पच्ची सो किलोमेटर की नेस्टलन हाईवे परियोजना है निर्मान के अलग-अलग फेशिस में है भारत माला परियोजना के तहट जो दरजनों कोरिडोर्स देश में बन रहे हैं उनमें से अनेक तेलंगना से होकर के गुजरते हैं हैदराबाद इंदोर इकोनोमिक कोरिडोर सूरत चिन्नई इकोनोमिक कोरिडोर हैदराबाद पणजी इकोनोमिक कोरिडोर हैदराबाद विजागापटम इंटर कोरिडोर ऐसे कितने ही उदारण हमारे सामने है एक प्रकार्थे तेलंगना आज पडोस के economic centers को जोड रहा है आर्थी गतिवितियों का hub बन रहा है साथियों आज नागपूर विजयवाड़ा कोरिडोर के मंचेरियल से बारंगल सेक्षन का भी सिलान्यास हुआ है ये तेलंगना को महाराष्टर और आंदरप्रदेश से आधिनिक connectivity देता है इससे मंचेरियल और वारंगल के बीच की दुरी बहुत कम हो जाएगी और ट्रैफिक जाम के समस्या भी कमी आएगी ये विशेशुप से उनी एरियास से गुजरता है जहां विकास का भाव था जहां अमारे ट्राइबल कम्यूनिटी के बहन बाई बड़ी संख्या में रहते हैं ये कोरिडोर मल्टी मोडल connectivity के विजन को भी मजबूती देगा करिम नगर वारंगल सेक्शन के फोर लेन में बदलने से हाइदराबाद वारंगल इंडिस्ट्रिल कोरिडोर काकतियां मेगा टेक्स्ट्राइल पार्क और वारंगल एसीजेड की connectivity भी ससकत होगी साथियों भारत सरकार आज तेलंगणा में जो connectivity बढ़ा रही है उसका लाब तेलंगणा के इंडिस्ट्री को हो रहा है यहां के tourism को हो रहा है तेलंगणा में जो अनेक heritage center से आस्ता के स्थान है वहाँ आना जाना बहुर अधिक सुविदाजनक हो रहा है यहां जो agriculture से जुड़े उद्योग है करिम नगर की ग्रिनाइट इंडिस्ट्री है उसे भी भारत सरकार के इन प्रयासों से मदद मिल रही है यानि किसान हो या फिर समिक, student हो या professional सभी को इसका लाब हो रहा है इसे युवाओं को उनके घर के पास रोजगार के स्वरोजगार के नए अवसर भी मिल रहे है साथियों, युवाओं के लिए रोजगार का एक और बड़ा माध्यम देश में manufacturing sector बन रहा है making इंडिया अभ्यान बन रहा है हमने देश में manufacturing को प्रोजचाइट करने के लिए PLI योजरा शुरू किया है यानि जो ज़्यादा manufacturing कर रहा है उसे भारत सरकार ते विशेस मदद मिल रही है इसके तहट 50 से ज़्यादा बड़े प्रोजेक्ट यहाँ तेलंगणा में लगे आप जानते हैं कि भारत ते इस वर्क्स डिफेंस एक्सपोर्ट में नया रिकॉर्ड बनाया है भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट नव सबर्स पहले एक हजार रुपिये से एक हजार करोड से भी कम था आज ये सोला हजार करोड रुपिये पार कर चुका है इसका लाब हैदराबास सीथ भारत डाइनमेक्स लिमिटेड को भी हो रहा है साथियों आज भारती रेल भी मैनुफेक्टरिंग के मामले में नए रिकॉर्ड नए पढ़ाव तै कर रही है इन दिनों मेडीन इंडिया बंदे भारत ट्रेनों की बहुत चर्था है बीते बर्सों में भारती रेल ने हजारों आधुनिक कोच और लोकोमेटिव बनाए है भारती रेलिवे के इसकाय कल्प में अब काजी पेड भी मेकिन इंडिया की नई उर्जा के साथ जुड़ने जा रहा है अब यहां हर मैने दर्जनों वैगन बनेंगे इस एक शेत्र में रोजगार के नए अवसर बनेंगे यहां के हर परिवार को किसे ना किसी रूप में लाब होगा यही तो सबका साथ सबका विकास है विकास के इस मंत्र पर तेलंगना को हमें आगे बढ़ाना है एक बार फिर आप सभी को इस अनेक प्रकतिशिल कायरकमों के लिए आयोजनों के लिए विकास के नई धारा के लिए मैं बहुत-बहुत बदाई देता हूं बहुत-बहुत सुपकामनाई देता हूं धन्यवाद भाँ तो यहां पर आपने सुना प्रधानमंत्री को प्रधानमंत्री वारंगल में थे यहां जनसभा को वह संबोधित कर रहे थे उन्होंने बताया किस तरह से तिलंगाना की स्थापना के अब जो 9 साल पूरे हो चुके हैं तिलंगाना का एक बड़ा योगदान रहा है तिलं का ध्यान दिया जा रहा है इसके लावन नैशनल हाइवे का नेटवर्क उसको भड़ा दिया गया है और देश में एक तरह से पूरा सड़कों का जो जाल बिच रहा है तिलंगाना किस तरह से उससे कनेक्ट किया गया है